Hi everyone, welcome to our channel Insane Study. तो आज हम लोग MENSURATION का एक सर्कल का कुछ कुछ क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। बहुत ही सेलेक्टिव क्वेश्चंस लेके आया हूँ और ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसे चाहे आप एनसीईआरटी बोर्ड से एग्ज़ाम दे रहे हो या फिर आईसीएसई बोर्ड से हो या फिर कोई भी गवर्नमेंट बोर्ड से हो या गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड हो, तो उसके लिए भी आपको ये सारे चीज़ के लिए ये क्वेश्चंस आपको कवर अप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चंस है, सेलेक्टिव क्वेश्चंस लेके आया हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो ये रहा हमारा पहला क्वेश्चन। चलिए रीड करते हैं इसे क्वेश्चन को, क्या है इसमें। Each wheel of a car is making five revolutions per second. Car का एक व्हील है जो कि five making five revolutions per second, हर सेकंड में पाँच रेवोल्यूशंस हो रहा। रेवोल्यूशन मींस सर्कल, चक्का सर्कल होता है, सो एक राउंड ले रहा है वो, ठीक है। Five revolutions per second, one second में फाइव रेवोल्यूशंस हो रहा, five rounds. If the diameter of a wheel is 84 centimetre, अब उस व्हील का जो डायमीटर है, इस व्हील का जो डायमीटर है वो है 84 centimetre. Find the speed of the car in kilometre per hour. Kilometre per hour में इसका स्पीड निकालना है हमें। तो कैसे स्पीड निकल जाएगा इसका, तो इसके लिए और फिर बोला गया है कि give your answer correct to nearest kilometre. Nearest kilometre में आंसर चाहिए, पॉइंट में अगर आंसर आता है तो उस, उसे हम नियरेस्ट में चेंज कर देंगे। ये तो आपने पढ़ा ही होगा प्रीवियस क्लासेस में, अप्रोक्सीमेशन, अप्रोक्सीमेट नंबर्स कैसे किया जाए। तो देखिए क्या होता है इसका सॉल्यूशन। तो डायमीटर अगर दे दिया 84 सेंटीमीटर, मैंने प्रीवियसली फार्मूला डेराइव करते वक्त कहा था कि प्रीवियस लेक्चर्स में कि, कि डायमीटर का हर जगह यूज नहीं होता है, कहीं ज़्यादातर यूज रेडियस का ही होता है। तो डायमीटर को सबसे पहले चेंज करते हैं रेडियस में। डायमीटर 84 सेंटीमीटर, अब रेडियस क्या होता है, डायमीटर का हाफ, डी बाई टू। तो ये हो जाएगा हमारा 84 बाई टू, जो आएगा टू फोर जे टू टू जे फोर, फोर्टी टू सेंटीमीटर। रेडियस आया 42 सेंटीमीटर। अब क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में कि फाइव, फाइव रेवोल्यूशंस पर सेकेंड। तो, तो देखिए क्या कर सकते हैं अब इसको। अब ये रेवोल्यूट हो रहा है, मीन्स इसका सरकमफरेंस सरफेस घूम रहा है, तो इसका सरकमफरेंस का यहां बात आ गया। सरफेस घूम रहा है तो सरकमफरेंस रिलेटेड है। सरकमफरेंस मीन्स पेरीमीटर, बताया था मैंने कि प्रीवियस लेक्चर में कि पेरीमीटर ही सरकमफरेंस का दूसरा नाम है। तो यहाँ क्या करते हैं, इसका सरकमफरेंस निकालते हैं पहले।
सर्कमफरेंस। क्या है फॉर्मूला? टू पाई आर, सर्कल का सर्कमफरेंस टू पाई आर। तो two into twenty two by seven और रेडियस क्या है फोर्टी टू, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू। अब इसका आंसर क्या मिलता है हमें, क्या आएगा इसका आंसर? ट्वेंटी टू, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेंटी टू इंटू ट्वेल्व कितना हो जाएगा? टू सिक्सटी फोर सेंटीमीटर आया। ओके सॉरी, टू सिक्सटी फोर सेंटीमीटर। अब क्या करते हैं कि ये मिल गया हमारा सर्कमफरेंस टू सिक्सटी फोर सेंटीमीटर। अब ये क्या है, अब हमें निकालना है स्पीड ऑफ द कार। यहाँ सेंटीमीटर में है तो फाइव रेवोल्यूशंस, एक सर्कमफरेंस, सर्कमफरेंस ये क्या आया, एक रेवोल्यूशन में एक ही बार सर्कमफरेंस हो रहा है, तो फाइव रेवोल्यूशंस में पांच सर्कमफरेंस, तो one revolution equals to two sixty four centimetre, तो five revolution equals to two sixty four into five. तो इस तरह का जब इवन नंबर रहे और इधर फाइव से इंटू मल्टीप्लाई करना पड़े तो सिंपली इतना दिमाग को माइंड में ही हो जाएगा, ज़्यादा दिमाग चलाने का जरूरत नहीं। इसे हाफ कर दीजिए सबसे पहले और एक जीरो पुट कर दीजिए। ये हो गया फाइव रेवोल्यूशन में वो कितना टोटल सर्कमफरेंस कवर करता है ये कार। तो फाइव रेवोल्यूशंस यहाँ बोल दिया गया कि पर सेकेंड, यूनिट सेकेंड में, और स्पीड क्या होता है हमारा कि पर यू-, पर यूनिट टाइम में जितना भी डिस्टेंस कवर किया जाए। तो five revolutions per unit time में पर सेकेंड में कवर कर रहा है, तो, तो स्पीड ऑफ द कार क्या हो गया, speed of the car equals to one three two zero seven centimetre per second. ये हो गया speed of the car per unit time में जितना भी डिस्टेंस कवर करें। अब हमें निकालना है इसको किलोमीटर पर आवर में। तो किलोमीटर पर आवर में इधर देखिए क्या करते हैं, कैसे इसको सॉल्व, सॉल्व करते हैं किलोमीटर पर आवर में। सेंटीमीटर पर सेकंड में है तो speed in kilometre per hour one three two zero centimetre per second. तो वन सेंटीमीटर, वन किलोमीटर में, इसे किलोमीटर में चेंज करना है, वन किलोमीटर में हाउ मच सेंटीमीटर होता है? वन किलोमीटर में थाउजेंड इंटू हंड्रेड सेंटीमीटर होता है। कैसे होता है अब वो भी आप देख लीजिए कि वन किलोमीटर में थाउजेंड मीटर, and 1 metre equals to 100 centimetre, तो 1000 मीटर इक्वल्स टू 1000 इंटू 100 सेंटीमीटर, और 1000 मीटर मीन्स 1 किलोमीटर। सो ये वैल्यू 1 किलोमीटर का हुआ। तो अब अगर 1 किलोमीटर में दिस मच सेंटीमीटर, तो 1 सेंटीमीटर में 1 बाई 1000 इंटू 100, तो 1320 सेंटीमीटर में दिस डिवाइडेड बाय 1000 इंटू 100। अब इसी तरह पर सेकेंड था, मीन्स बाय 1 सेकेंड था, तो 1 सेकेंड का भी निकालते हैं आवर में कैसे चेंज होगा। तो देखिए 1 आवर में 60 मिनट्स होते हैं, 1 मिनट में 60 सेकेंड्स, सो 60 मिनट्स में 60 इंटू 60 सेकेंड्स, और 60 मिनट मीन्स 1 आवर। तो 1 आवर में 60 इंटू 60 सेकेंड्स, तो 1 सेकेंड में 60 into 60 hour, 1 by 60 into 60 hour, तो इसको 1 बाई 60 इंटू 60 लिख सकते हैं। अब ये रेसिप्रोकल अगर हो गया तो क्या हो जाएगा हमारा आंसर, इंटू ये ऊपर चला जाएगा 60 इंटू 60। अब इसे सॉल्व कर दीजिए, हमारा आंसर मिल जाएगा। जितना जीरो है पहले काट दीजिए, 132 इंटू थर्टी सिक्स, सिक्स या थर्टी सिक्स, one thirty two into thirty six कितना होता है, 4752। अब आपका आंसर आया 4752, और नीचे 1000 था, सॉरी 1000 नहीं 100 था, ये जीरो तो कैंसिल आउट हो गया है, तो 100 टू जीरो तो पॉइंट यहाँ पे रहा। ये हुआ आपका speed in kilometre per hour. पर हमें चाहिए था answer to answer correct to nearest kilometre. तो नियरेस्ट किलोमीटर क्या होगा, 7 के बाद यहाँ पॉइंट के बाद 5 आ गया, नियरेस्ट किलोमीटर मीन्स इसको 48 लिख सकते हैं, 48 किलोमीटर पर आवर। तो ये रहा हमारा इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ है question, the minute hand of a clock is 7 centimetre long, find the area traced out by the minute hand of the clock between 4:15 PM to 4:35 PM on a day. एक दिन में क्या हो रहा है कि मिनट हैंड जो है क्लॉक का, उसका, उम, लेंथ है 7 सेंटीमीटर। अब बताना है कि how much area it is tracing out, कितना एरिया वो बना रहा है, वो, वो मिनट हैंड कितना एरिया कवर कर रहा है कब टाइमिंग दे दिया है? 4:15 से 4:35 के बीच में। तो इसके लिए तो एक घड़ी बनाना जरूरी है। तो चलिए, हैंड फिगर इतना अच्छा नहीं है मेरा, कोशिश करते हैं। तो देखिए ये घड़ी मान लीजिए इसे। अब सोचिए कि ये जो मिनट हैंड है, मिनट हैंड आर हैंड का बात नहीं हो रहा, मिनट हैंड 7 सेंटीमीटर लॉन्ग है और कहां से कहां तक ट्रेस आउट करना है, 415 से 435। तो इसको मार्क कर सकते हैं 15, फिर यहां पे 20 मिनट्स, 25 मिनट्स और यहां पे 30 मिनट्स, उसी तरह यहां 35 वगैरह वगैरह। पूरा बनाने की हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि जितना ज़रूरत है उतना ही से हम यूज़ करेंगे, टाइम वेस्ट करके फ़ायदा नहीं है। तो 415 से 435 तक ये मिनट का कांटा जो है 435 मीन्स ये यहाँ तक पहुँच रहा है, यहाँ तक का रास्ता तय किया ये। अब सफ़र पे है तो कितना सफ़र ये तय किया ये मिनट हैंड। तो यही हमें निकालना है कि ये एरिया, एरिया निकालना है ना, फाइंड आउट द एरिया। यहाँ डायमीटर, पेरीमीटर, सरकमफ्रेंस का बात नहीं है, एरिया बोला गया है। तो यहाँ से यहाँ तक मीन्स पूरा एरिया कितना कवर अप किया। तो इसके लिए अब प्रीवियस लेक्चर अगर देखें आपने तो उसमें मैंने बताया था कि एरिया ऑफ सेक्टर का कुछ फॉर्मूला होता है और ये ठीक वही दिख रहा है हमें, area of a sector of a circle. तो ये रहा हमारा सेक्टर, पर इसमें थीटा का बहुत यूज होता था क्योंकि एरिया ऑफ अ सेक्टर का फॉर्मूला में theta by three sixty into pi r square है। तो थीटा निकालना बहुत जरूरी है हमारे लिए सबसे पहले। तो कैसे निकाले थीटा? थीटा निकालने का उपाय क्या है? अच्छा, यहाँ लेंथ है 7 सेंटीमीटर, इसका से भी लिख देते हैं, डायग्राम में सब रहे तो ज़्यादा बेटर है ताकि सॉल्व करने में इजी रहे हमें, सब कुछ आंखों के सामने रहे डाटा। तो थीटा कैसे निकाले? अब ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है, 415 से 435 तक जाना है तो कितना मिनट्स वो कवर किया, 5 minutes, 10 minutes, 15 minutes and 20 minutes. 20 minutes, 20 minutes out of how many minutes? पूरा ओवरऑल अगर देखते हैं तो 60 मिनट्स का होता है क्लॉक में। अब क्या हो रहा है कि 60 मिनट्स, अब हमें इसे डिग्री में निकालना है, थीटा मीन्स डिग्री का वैल्यू चाहिए, तो 20 बाई 60 इंटू 360 डिग्री। अब देखिए 66 जा 360, 20 इंटू 6 120 डिग्री।
आ गया हमारा डिग्री, कितना कवर किया, थीटा का वैल्यू यही है हमारा थीटा। अब स्ट्रेट अभी अब कुछ है ही नहीं इस क्वेश्चन में, अब बचा ही नहीं रहा कुछ। तो area, sorry required area, required area क्या हो जाएगा, area of sector of of the circle, area of sector of the circle. तो क्या है formula, theta by 360 degree into pi r square. तो थीटा क्या निकला, 120 degree by 360 into pi 22 by 7 into r square. R कितना है, radius 7 centimetre, 7 into 7, cancel out, 12 3 जा 36 हो गया 22, आया क्या आंसर 154 बाय 3। अब इसको थोड़ा सा मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी निकाल सकते हैं या फिर डेसिमल में भी निकाल सकते हैं। डेसिमल में ही निकाल देते हैं, यहाँ तो कोई नियरेस्ट वगैरह को कुछ टेंशन ही नहीं है। थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन, इस तरह चलता जाएगा। तो क्या था सेंटीमीटर में, तो एरिया है, इसका यूनिट क्या हो जाएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये रहा हमारा इसका सॉल्यूशन। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बस थोड़ी समझने की देरी थी। इसे अगर थोड़ा सा समझ के डायग्राम पे अगर बनाया जाए तो इजीली ये सॉल्व हो जाएगा। बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है, बट बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो, तो इसका भी एक स्क्रीनशॉट ले ही लीजिए। तो नेक्स्ट लेक्चर में और कुछ नए सेलेक्टिव क्वेश्चंस लेके आऊंगा, वो भी बहुत ही बेहतरीन होंगे। तो till then wait and practice it thoroughly.